जिले में कल से हो रही मूसलाधार बारिश लोगों के लिए आफत बन गई है। निचले इलाकों सहित सड़क पर पानी भर गया है। बल्लारपुर में कई घरों में पानी घुसा है।
चंद्रपुर शहर वर्धा, इरई व झरपट नदियों से घिरा है। जब भी अच्छी बारिश होती है चारों ओर पानी भर जाता है। बहुत बड़े हिस्से को खाली कराना पड़ता है, फिर वही स्थिति पैदा हो गई है। बल्लारपुर सरदार पटेल वार्ड कॉलोनी कैंप बस्ती में बारिश और ड्रेनेज नहीं होने से घरों में पानी घुसा है। कालरी में मिट्टी कंपनी द्वारा पानी निकासी का मार्ग बंद करने से सरदार पटेल वार्ड के कैंप परिसर में स्थित घरों में पानी घुसने से लोग चिंताजनक स्थिति में हैं। रात भर लोग सोए नहीं। दुर्गा माता मंदिर के पास से पहले पानी निकासी का बड़ा नाला था। भारी भरकम ट्रकों की आवाजाही के लिए नाले में छोटा सा सीमेंट पाइप डालकर ऊपर से सड़क बनाई गई है, जो कि मिट्टी में दबने से पानी निकासी तो दूर, वहां से अब वही पाइप टूट पाना मुश्किल हो गया है। रात में वेकोली के अधिकारियों से पानी घर में घुसने की जानकारी देने पर हमारे पास मेन पावर नहीं होने का बहाना बताकर परिसर के लोगों को वापस लौटा दिया गया। लोगों को मदद की दरकार है।